हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो आज हम लोग class 8 का math का weekly test का वेरी वेरी important Question देखने वाले हैं। अगला weekly test आप लोगों का 14 October 2023 को होने वाला है और उस दिन आप लोगों का हिंदी का weekly test होगा और साथ में गणित का भी weekly test होगा। हिंदी का ऑलरेडी मैंने very very important Question upload कर दिया है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, उसमें सभी क्लास का सभी सब्जेक्ट का important Question है और class 8 का भी हिंदी का जो 14 October के लिए जो important Question है वो भी आपको मिल जाएगा। तो उस वीडियो को जाकर हिंदी का आप देख लीजिएगा। यहाँ पर हम लोग गणित का देखने वाले हैं। पिछला टेस्ट से आप लोगों को पता चल गया है कि इस बार ऑब्जेक्टिव के साथ साथ सब्जेक्टिव Question भी आएगा। तो इस वीडियो में हम लोग ऑब्जेक्टिव Question भी देखेंगे, सब्जेक्टिव Question भी देखेंगे। ऑब्जेक्टिव Question 10 आएगा और सब्जेक्टिव Question आप लोगों का 5 आएगा। लेकिन यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा एक्स्ट्रा Question भी देख लेंगे ताकि ज़्यादा Question कवर करने से आप लोगों को फ़ायदा ये होगा कि कोई भी Question आपसे मिस नहीं होगा। ठीक है, तो चलिए बिना देर के हम लोग Question देखते हैं। देखिए, अ, सबसे पहले मैं आपसे ये कहूँगा कि वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ हो सकेगा। देखिए, अ, यहाँ पर बीजगणित से इस बार Question रहेगा और ये जो चार फॉर्मूला है बहुत इंपॉर्टेंट है। चारों फॉर्मूला को सबसे पहले आप याद कर लीजिएगा। ठीक है, याद करना आपका काम है, आप ही को याद करना है। फिर देखिए हम लोग अब बढ़ते हैं यहाँ पर सिक्स चैप्टर सेवन चैप्टर से Question आएगा आप लोगों का इस बार। सिक्स चैप्टर का नाम है बीजीय व्यंजक एवं सर्वसम्मिकाएँ। चलिए पहला Question है, Question है निम्नलिखित में से कौन एक पदी है? एक पदी यानी कि सिर्फ एक पद होना चाहिए, प्लस माइनस, अ, अलग कर देता है, मतलब प्लस माइनस नहीं होना चाहिए। ठीक है, प्लस माइनस नहीं होना चाहिए। जैसे यहाँ पर देखिए प्लस है बीच में, बीच में प्लस दिख रहा है ऑप्शन नंबर पहला में, प्लस माइनस कुछ भी है तो ये दो पदी है, प्लस से इधर वाला एक पदी, प्लस से इधर वाला एक पदी, प्लस से इधर लेफ्ट वाला एक पदी और राइट वाला दूसरा पदी। तो ये पहला ऑप्शन जो है ये द्विपदी है और यहाँ पर पूछा है एक पदी, तो दूसरा ऑप्शन है एक पदी, यह इसका सही आंसर हो जाएगा। और तीसरा ऑप्शन देखिए यहाँ पर तीन पदी है, आप देख सकते हैं एक दो तीन, तीन पदी है, प्लस या माइनस, ठीक है, ये दोनों, अ, अलग कर देता है पद को। जैसे कि यहाँ पर ये दो पद है, ये यहाँ पर तीन पद है, ये पहला पद है, दूसरा पद है और इधर तीन पद हो गया। अग-, अगला Question देखिए दूसरा नंबर, एक पदी व्यंजक। यहाँ पर एक पदी व्यंजक कौन सा है? ये तो आपका दो पदी है, प्लस माइनस से इधर, प्लस माइनस से इधर, लेफ्ट राइट साइड, देखिए दो पदी हो गया और यहाँ पर ये एक पदी है, प्लस माइनस नहीं होगा तो एक पदी है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट, जिससे ऑप्शन नंबर यहाँ पर दूसरा सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए तीसरा नंबर, निम्न में से कौन द्विपदी है? या-, यहाँ पर द्विपदी पूछा है। देखिए ऑप्शन नंबर पहला क्या है, ये तो एक पदी है, ऑप्शन नंबर दूसरा यहाँ पर द्विपदी है। देखिए माइनस है, माइनस इधर लेफ्ट साइड पहला पद हो गया और इधर राइट साइड ये दूसरा पद हो गया, ये द्विपदी है। ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा, द्विपदी। और ऑप्शन नंबर तीसरा देखिए त्रिपदी है, क्योंकि यहाँ तीन पद है, चलिए अगला Question देखते हैं, चार नंबर, निम्न में कौन द्विपदी बीजीय व्यंजक है। चलिए चार नंबर का आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए। आई होप आप लोग समझ गए होंगे चार नंबर का आंसर क्या होगा। नीचे कमेंट कीजिएगा कि चार का सही आंसर क्या होना चाहिए। ऑप्शन नंबर पहला, ऑप्शन नंबर दूसरा, ऑप्शन नंबर तीसरा, ऑप्शन नंबर चौथा। देखिए अगला बढ़ते हैं नेक्स्ट फिफ्थ नंबर की ओर। फिफ्थ नंबर का Question है, निम्न में कौन द्विपदी व्यंजक है। चलिए इसको भी आप लोग कमेंट करके बताइए कि द्विपदी व्यंजक कौन सा है। चार पाँच नंबर आप लोग बताइएगा। नेक्स्ट देखिए सिक्स नंबर, सिक्स नंबर का Question है, फाइव एक्स वाई में वाई का गुणांक क्या है। अब देखिए गुणांक का मतलब ऐसा संख्या जो, जो चर संख्या से पहले संख्या में रहेगा। जैसे चर यहाँ पर क्या है, एक्स वाई है, लेकिन यहाँ पर वाई का पूछा गया है, तो वाई से पहले जो भी संख्या हो, एक हो, दो हो, तीन हो, या माइनस एक हो, माइनस दो हो, माइनस तीन हो, जो भी संख्या रहेगा वही गुणांक हो जाएगा। तो वाई से पहले क्या है, पाँच, तो यहाँ पर पाँच इसका सही आंसर हो जाएगा। वाई का गुणांक पाँच और एक्स का गुणांक भी यहाँ पर पाँच ही है। ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। फिर देखिए सात number, two minus a x plus three और थ्री एक्स का योगफल क्या होगा, तो सबको हम लोग जोड़ देंगे। Two minus a plus x plus three plus three x है। अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, थ्री एक्स और ये वाला एक्स मिलकर क्या हो जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा, और यहाँ पर ये वाला दो और ये वाला तीन मिलकर पाँच हो जाएगा, प्लस पाँच प्लस पाँच, और यहाँ पर देखिए माइनस ए है तो माइनस ए को लिख देना है। अब आगे पीछे हो सकता है कोई दिक्कत है नहीं। देखिए प्लस पाँच, यहाँ पर आपको ऑप्शन नंबर चौथा में प्लस पाँच दिख रहा है। फिर देखिए फोर एक्स, यहाँ पर फोर एक्स दिख रहा है और यहाँ पर कुछ नहीं है, मतलब इससे पहले प्लस ही है। और यहाँ पर माइनस ए आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, माइनस ए, मतलब ऑप्शन नंबर चौथा इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला आठ number, three x y plus two x plus three एवं x plus three x y plus two का अंतर, दोनों को माइनस करना है। माइनस करने से क्या होगा आंसर, तो सेम जैसे प्लस किए थे वैसे सोल्व कीजिएगा तो आठ नंबर का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, x plus one, x plus one सही आंसर हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट नौ number, three x plus three में से थ्री एक्स माइनस वन घटाने पर प्राप्त होगा, तो ये भी बहुत ईजी है। यहाँ पर देखिए three x plus three minus three x minus one, अब इसको हम लोग माइनस करेंगे, माइनस करेंगे तो यहाँ माइनस हो जाएगा और ये वाला प्लस हो जाएगा, ये पूरा का पूरा कट जाएगा और यहाँ पर तीन और एक चार बचेगा, तो चार इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट दस नंबर का Question है, सेम नौ नंबर के जैसे है, बस अंतर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। देखिए थ्री एक्स प्लस थ्री में से थ्री एक्स प्लस वन घटाने पर प्राप्त होगा, प्लस वन घटाने पर क्या प्राप्त होगा। देखिए थ्री एक्स प्लस थ्री घटाएंगे three x plus one, minus sign हो जाएगा, ठीक है, यानी कि माइनस कर रहे हैं इसलिए साइन चेंज हो जाएगा, यहाँ पर माइनस हो जाएगा और यहाँ पर माइनस हो जाएगा, ये पूरा का पूरा कैंसिल हो जाएगा। और यहाँ पर तीन में से एक घटाएंगे तो यहाँ पर दो बचेगा, दो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला ग्यारह नंबर की ओर। ग्यारह नंबर देखिए चैप्टर सेवन से गुणनखंड चैप्टर से। ग्यारह नंबर का Question है थ्री एक्स प्लस नाइन का गुणनखंड क्या होगा। थ्री एक्स प्लस नाइन का गुणनखंड क्या होगा। तो गुणनखंड देखिए यहाँ पर दोनों में, दोनों पद में देखना है क्या कॉमन है, तो यहाँ पर तीन है और यहाँ पर भी तीन है, ठीक है। इस तरीके से तीन एक्स प्लस नौ में तीन एक्स को हम लोग लिख सकते हैं तीन गुना एक्स जोड़ नौ को लिख सकते हैं तीन गुना तीन। अब देखिए इधर और इसमें ये दोनों में क्या कॉमन है, तीन कॉमन है दोनों में, तो तीन को हम लोग बाहर निकाल देंगे। यहाँ पर तीन, फिर जो बच गया उसको ब्रैकेट के अंदर लिख देंगे। यहाँ पर देखिए एक्स बच गया है, एक्स लिखेंगे, यहाँ पर ये वाला तीन बच गया है तो प्लस तीन को लिख देंगे, तो three bracket x plus three इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। I hope आप समझ गए होंगे। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला बारह नंबर की ओर। थ्री एक्स माइनस छत्तीस का गुणनखंड होगा, तो चलिए छत्तीस यहाँ पर छत्तीस और तीन दोनों में से तीन कॉमन है, तीन को बाहर निकाल देंगे तो एक्स बचेगा अंदर में माइनस, और यहाँ पर बारह बच जाएगा क्योंकि बारह तिया छत्तीस होता है, तो थ्री ब्रैकेट एक्स माइनस बारह ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला तेरह नंबर, तेरह नंबर देखिए थ्री एक्स माइनस ट्वेल्व का गुणनखंड होगा, तो चलिए इसका आप लोग कमेंट करके बताइए कि तेरह नंबर का क्या सही आंसर होगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला चौदह नंबर, ये भी सेम है, गुणनखंड ही करना है, बहुत ही ईजी है। यहाँ पर दोनों में देखना है क्या कॉमन है, ये थोड़ा सा टफ है तो मैं बता दे रहा हूँ। जैसे यहाँ पर देखिए यहाँ पर नौ है और यहाँ पर भी नौ छिपा हुआ है तो नौ बाहर आ जाएगा। फिर दोनों में एक्स भी है, इधर भी एक्स है इधर भी एक्स है, ठीक है। देखिए अब जहाँ माइनस प्लस रहेगा यहाँ पर माइनस प्लस है, इसको बाउंड्री कर देना है, इस तरीके से लाइन खींच देना है और लाइन के दोनों साइड देखना है, इधर भी देखना है इधर भी देखना है क्या क्या कॉमन है। तो यहाँ पर नौ ब्रैकेट के बाहर हो जाएगा। फिर दोनों में एक्स भी है, इधर भी एक्स है इधर भी एक्स है, तो एक्स को बाहर निकाल देंगे। फिर जो बचा है उसको अंदर लिखेंगे नाइन एक्स तो पूरा निकाल दिए हम लोग, एक बच गया है माइनस, फिर सत्ताईस नौ दुनिया अठारह नौ तिया सत्ताईस, तीन बच गया है तीन, और वाई बच गया है वाई, तो यही इसका आंसर हो गया nine x bracket one minus three y, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला।
ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला चौदह नंबर की ओर। Minus five A square plus twenty five A B का गुणनखंड क्या होगा? ट्वेंटी ए स्क्वायर बी या दूसरा ऑप्शन है माइनस ट्वेंटी ए बी या तीसरा ऑप्शन है minus five A bracket A minus five B और चौथा ऑप्शन है ए माइनस फिफ्टी सिक्स। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। आप सॉल्व कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला Question की ओर। अगला Question है सोलह number, four A minus six, यहाँ पर भाग है, डिवाइडेड है, डिवाइडेड बाय टू का मान क्या होगा? तो देखिए यहाँ पर four A minus six divided by two, इस तरीके से इसको सॉल्व करेंगे। सबसे पहले ऊपर जो है चार ए माइनस छः का कॉमन निकालेंगे, कॉमन दो निकल जाएगा, ब्रैकेट के अंदर बचेगा दो ए माइनस तीन, फिर नीचे बट्टे दो है। ये देखिए ये जो मैंने दो लिखा है, ये वाला जो दो है उसी दो को नीचे यहाँ पर सेम टू सेम लिख दिया। अब ये वाला दो और ये वाला दो कट जाएगा, हमारे पास two A minus three answer होगा, two A minus three, two A minus three, option number दूसरा सही हो जाएगा सोलह नंबर का। फिर देखिए नेक्स्ट सत्रह number, three A minus nine भागा तीन का मान क्या होगा? तो यहाँ पर भी three A minus nine divided by three, common निकालेंगे सबसे पहले थ्री ए माइनस तीन कॉमन निकल गया, बटे तीन है, ठीक है। यहाँ पर फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, ये वाला जो तीन है वही यहाँ पर तीन है। अब ये वाला तीन और ये वाला तीन कट जाएगा, ए माइनस थ्री बचेगा, A minus three option number दूसरा सही हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट अठारह नंबर, माइनस बत्तीस x to the power four भागा एट एक्स स्क्वायर का मान होगा। तो इसको पहला ऑप्शन है माइनस फोर एक्स स्क्वायर, दूसरा ऑप्शन है फोर एक्स स्क्वायर, तीसरा ऑप्शन है four x to the power six और चौथा ऑप्शन है minus four x to the power eight. तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, आप सोल्व कर लीजिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट उन्नीस number, twenty eight x square y divided by seven x y का मान क्या होगा? पहला ऑप्शन है फोर एक्स, दूसरा फोर एक्स वाई, तीसरा फोर एक्स स्क्वायर वाई और चौथा फोर एक्स वाई स्क्वायर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला फोर एक्स। फिर देखिए next twenty number, twenty number का Question है एक्स स्क्वायर भागा एक्स का भागफल क्या होगा? ये तो इजी है, देखिए एक्स स्क्वायर यानी कि x into x divided by x, तो एक्स एक्स कट जाएगा, बस एक्स बचेगा। तो इस तरीके से एक्स यहाँ पर ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा। इस तरीके से हमने यहाँ पर ट्वेंटी important Question देख लिया, जो कि आप लोगों का अगला weekly test 14 October को पूछा जाएगा। सभी Question बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी तक सिर्फ एमसीक्यू हुआ है, अभी हम लोग कुछ सब्जेक्टिव Question देख लेंगे। चलिए सब्जेक्टिव Question की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए गुणनखंड करें, तो इसका गुणनखंड करना है। गुणनखंड करने के लिए सबसे पहले सब्जेक्टिव इसलिए आपको थोड़ा सा लंबा लिखना पड़ेगा, हल कीजिएगा।
देखिए दस एक्स को आप कैसे लिख सकते हैं, दस का गुणनखंड क्या होता है, दो पच्चे दस, दो पच्चे दस, थोड़ा सा ठीक से लिखा जाए, इधर देखिए दो पच्चे दस, तो दो और पाँच को यहाँ पर लिख देना है। और देखिए एक्स है तो एक्स को लिख देना है। उसी प्रकार पच्चीस का पाँच पच्चे पच्चीस और एक्स वाई है तो एक्स वाई लिख देना है। आगे देखिए दोनों पदों में फाइव और एक्स सार गुणनखंड है, दोनों पद में देखिए किस तरीके से यहाँ दोनों में दस एक्स में भी पाँच है और पच्चीस एक्स वाई में भी पाँच है और एक्स भी दोनों में है, सार गुणनखंड है दोनों। अतः यहाँ पर हम लोग देखिए दस एक्स के जगह में इसको लंबा लिखेंगे पूरा ये वाला को, फिर देखिए पच्चीस एक्स वाई की जगह में ये वाला को लिखेंगे पूरा यहाँ पर, फिर ब्रैकेट के अंदर डाल देंगे इसको। उसके बाद जो भी सार गुणनखंड है उसको बाहर निकाल देंगे, जैसे यहाँ पर x into five into x या एक्स फाइव या फाइव एक्स, जो भी बोलिए बात बराबर ही है, ब्रैकेट के बाहर निकल गया है। उसके बाद जो बच गया है two plus x into y उसको अंदर छोड़ देना है और यहाँ पर five x into two plus five y ये हो जाएगा इसका गुणनखंड और यही इसका आंसर है। एक दो बार प्रैक्टिस कीजिएगा, इजीली बन जाएगा। मैं अभी झारखंड में हूँ नहीं, मेरे पास डिजिटल बोर्ड अभी है नहीं या कॉपी पेन भी नहीं है कि मैं आप लोगों को कॉपी में लिख कर बताऊँ। कोशिश कीजिएगा समझने का। अगर कोई दिक्कत होगा तो नीचे मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा क्लास सिक्स का और क्लास सेवन का फुल एक्सप्लेनेशन, वो वीडियो देख लीजिएगा तो आपका टेस्ट मक्खन के जैसे हो जाएगा, पूरा चैप्टर आपको समझ में आ जाएगा। तो मैं क्लास एट का math का पूरा, अ, पूरा सोल्यूशन ही दे दूंगा, प्लेलिस्ट ही दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, चेक कीजिएगा। अगर यहाँ पर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो फुल वीडियो देखिएगा, हंड्रेड एंड टेन परसेंट आप लोगों को समझ में आ जाएगा, हमेशा के लिए समझ में आ जाएगा। देखिए सेकंड Question है x square plus six x plus nine का गुणनखंड करें। तो यहाँ पर गुणनखंड करना, करना है सर्वसम्मिका। मैंने वीडियो के सबसे पहले ही आप लोगों को कुछ फॉर्मूला दे दिया था, तो वो सर्वसम्मिका है। देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है a square plus two a b plus b square से तुलना करने पर, यहाँ पर ये तो सेम Question है। और यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर यहाँ पर ए स्क्वायर से मैच कर रहा है और यहाँ पर सिक्स एक्स है तो सिक्स को हम लोग टू इंटू थ्री लिख सकते हैं और एक्स को यहाँ पर एक्स लिख सकते हैं, या चलिए सिक्स इंटू एक्स लिख सकते हैं। और देखिए जो नाइन है यहाँ पर, नाइन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, थ्री का क्यूब, तो यहाँ पर थ्री का क्यूब लिखा गया है नाइन को। और यहाँ पर सिक्स एक्स जो है लंबा सा यहाँ पर लिखा गया है, देखिए two into x into six, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको हम लोग पूरा सॉल्व करेंगे तो हमारे पास ये वाला आएगा x plus three whole square, फिर यहाँ पर स्क्वायर है इसलिए एक्स प्लस थ्री को दो बार लिखेंगे, x plus three into x plus three, यही इसका आंसर हो गया।
आप लोगों को अगर दिक्कत हो रहा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में ज़रूर चेक कीजिएगा। मैं क्लास टेन, क्लास एट का, ठीक है, क्लास एट का मैथ का पूरा लिंक दे दूंगा, आप चैप्टर सिक्स सेवन को एक बार देख लीजिएगा तो ईजिली बन जाएगा। चलिए अगला देखते हैं, next three number, x to the power four minus six twenty five का गुणनखंड करें। तो यहाँ पर भी जो सर्वसमिका है उसको अप्लाई करना है। A square minus B square equal to A plus B into A minus B वाला फॉर्मूला अप्लाई होगा। इसको पूरा यहाँ पर हम लोग सबसे पहले Question को लिखेंगे, उसके बाद x to the power four है उसको x to the x square का पावर स्क्वायर लगा सकते हैं, क्योंकि दोनों को गुना करेंगे तो दो दूनी चार ही हो जाएगा, x to the power four ही होगा। फिर देखिए छः सौ पच्चीस का हम लोग पच्चीस का स्क्वायर लिख सकते हैं। अब यहाँ पर ये वाला ए हो गया, ये बी हो गया, ए बी हो गया, फिर तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। यहाँ पर दो बार लिखेंगे हम लोग इसको, यहाँ पर x square minus twenty five, फिर x square plus twenty five, एक बार प्लस के साथ एक बार माइनस के साथ, ठीक है, आगे पीछे वैसे प्लस माइनस दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर इसको फिर से सॉल्व करेंगे हम लोग, यहाँ पर एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर लिखेंगे, पच्चीस को फिर से पाँच का स्क्वायर लिखेंगे, सेम वही यहाँ पर करेंगे प्लस साइन के साथ, फिर इसको आगे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा x minus five bracket x plus five into x square plus five, यही इसका आंसर है। आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा एक बार, फुल वीडियो जो है उसको एक बार देख लीजिएगा, सब समझ में आ जाएगा। अब देखिए next four number, four number का Question है m square plus m minus fifty six का गुणनखंड ज्ञात करें, गुणनखंड करना है। तो हल इसका इस प्रकार होगा, Question को लिख लेना है। Question को लिखने के बाद यहाँ पर एम स्क्वायर का गुणांक यानी कि यहाँ पर एक छिपा हुआ है एक और छप्पन को गुणा करना है। इस तरीके से आप लोगों का कई बार आ चुका होगा Question, class एट में भी होगा, क्लास नाइन्थ में भी होगा, गुणनखंड करना। उसके बाद जो भी आंसर आता है दोनों को गुणा करने से, जैसे कि यहाँ पर 56 आया है, 56 का हम लोग गुणनखंड करते हैं और गुणनखंड जो भी आता है उसको माइनस प्लस करके यहाँ पर जो बीच में रहता है वो संख्या लाते हैं। जैसे बीच में एम से पहले यहाँ पर वन है तो वन लाना है हम लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एट एंड सेवन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, आठ सत्ते छप्पन होता है, छप्पन आ रहा है और आठ में से सात माइनस करेंगे तो एक बचेगा जो कि यहाँ पर है। तो एम को हम लोग eight m minus seven m लिख सकते हैं और एम स्क्वायर यहाँ पर और माइनस छप्पन यहाँ पर, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद दो ग्रुप में बना देना है, पहला ग्रुप में कॉमन एम है बाहर निकाल दिए, दूसरा ग्रुप में कॉमन माइनस भी है और दोनों में कॉमन सात भी है, सात को बाहर निकाल दिए। अब ब्रैकेट के बाहर जो कुछ भी बचा है उसको एक बार एक जगह ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे और ब्रैकेट के अंदर दोनों सेम सेम संख्या है, दोनों के बदले एक बार एम प्लस एट लिख देंगे और यही इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से गुणनखंड निकालते हैं।
तो आई होप समझ में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं हम लोग अगला Question की ओर। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट फाइव नंबर, ये हमारा आज का लास्ट Question रहेगा। निम्नांकित का विभाजन करें, विभाजन करना है। देखिए 91 वाई क्यूब भागा, ये प्लस जैसे दिख रहा है लेकिन एक्चुअली में ये भागा है, भागा थर्टीन वाई। तो यहाँ पर देखिए 91 वाई क्यूब को लिखेंगे, फिर यहाँ पर भाग का साइन लगाएंगे बीच में, उसके बाद यहाँ पर थर्टीन वाई लिख देंगे। थर्टीन वाई लिखने के बाद यहाँ पर भाग का मतलब क्या होता है, बटे होता है, तो बटे लगा देंगे इक्यानबे वाई क्यूब ऊपर और नीचे तेरह वाई। अब इक्यानबे का हम लोग यहाँ पर गुणनखंड निकालेंगे, इक्यानबे का गुणनखंड निकालेंगे तो हमारे पास हो जाएगा सात का सात एक सात, सात तिया इक्कीस, तो सात गुना तीन, तो यहाँ पर सात गुना तीन लिख देंगे। और y का क्यूब है, यानी कि y कितना बार है, देखिए तीन बार है, तो तीन बार इसको लिख देना है। Y को तीन बार लिखने के बाद यहाँ पर भागा लगा देना है, फिर नीचे तेरह वाई है तो तेरह वाई लिख देना है। अब जो कटेगा काट देना है, तेरह तेरह कट रहा है, वाई वाई कट रहा है, जो बच गया है उसको लिखना है, सात बच गया है और दो बार वाई बच गया है तो सात वाई का स्क्वायर, यही इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से आज हम लोग Class 8 का math का 14 October का very very important question complete कर लिए। जो भी Question मैंने बताया है सब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अच्छी तरीके से आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा और हिंदी का भी देख लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, क्योंकि आप लोगों का टेस्ट जब होगा 14 October को, उससे एक दिन पहले मैं आप लोगों के लिए very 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 important question upload कर दूंगा, जिससे कि आप लोगों का टेस्ट एकदम मक्खन के जैसे जाएगा और बहुत ही अच्छा नंबर आएगा आप लोगों का। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ हो सके। Thank you for watching a video, have a good day.